जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है वसीम और मैं आप लोग के सामने यूट्यूब में वीडियो लेकर आ रहा हूँ अपना ज़िंदगी और बाकी गांव के लड़का का ज़िंदगी लाइफ कैसे कैसे गुजारती है। तो दोस्तों बात ऐसी है, आप गलत मत सोचिए, क्योंकि हम एक गांव से बिलोंग करते हैं और आज पूरा इंडिया में घूम रहे हैं। यूट्यूबर में हम बहुत ही छोटे हैं, बहुत ही जूनियर है। सपोर्ट करिए, लाइक कमेंट करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए छोटा भाई के लिए, ताकि हम भी आप लोगों जैसे आगे बढ़ सके। तो चलिए भाई, बात ऐसी है, जब हम बेकार थे, पढ़ाई करते थे कॉलेज में, तो अब हमें पूरा अपना घर वाला भी कोई ऐसे ऐसे है रिश्तेदारों में, दोस्त वगैरह में, जो हमें बहुत चिढ़ा करते थे, बोलते थे तुम्हारे लिए कुछ नहीं होगा, ये नहीं वो नहीं, हालत देख के बहुत मजाक उड़ाते थे। लेकिन दोस्त मैं ये बता रहा हूँ, ज़िंदगी में कभी किसी को मजाक मत उड़ाओ। जब आप दूसरे की मजाक उड़ाओगे ना, तो खुद आप मजाक की बंदा बन जाओगे, मजाक की चीज़ बन जाओगे। यही होता है। आज मैं मेहनत करते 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 इतना ऊपर आ चुका हूँ, जो मेरा दिल भी हाथ मतलब पत्थर जैसे सख्त हो गया और दिमाग में ऐसे बन चुका है। मतलब मेरे को सही में इतना मेहनत कर चुका, अपना जान हथेली में लेके मैं मेहनत कर चुका हूँ। मरते मरते बहुत बार बचा मैं, ज़िंदगी में कभी किसी को बताया नहीं, आज पहली बार मैं यूट्यूब में बता रहा हूँ। सोच इतनी मेरा हार्ट बन चुका था। अब क्या हुआ, आप लोग मैं यही बताना चाहता हूँ, आप लोग का दोस्त रिश्तेदार कभी आपको अच्छा नहीं बनाएगा। आपका जो दुश्मन है वही आपको दिल की सख्त माना सकता है, वो आपको बहुत चिढ़ाता है। लेकिन आप अगर उसकी बात को मान के अपना मेहनत करोगे ना, तो इतनी ऊपर चढ़ोगे कि गिरोगे नहीं कभी, अपना पैरों में खड़ा रहोगे, लेकिन वो आपसे नीचे चला जाएगा। तो भाई यही है आज के ज़माने में, जो कोई भी किसी को अगर कुछ गलत बोलते हैं ना, तो उस गलत बात को सुन लो, दिमाग में रख लो और मेहनत करना शुरू करो। लेकिन कभी उसकी नेगेटिव पॉइंट सोच के उसको गाली मत देना मुंह से। मैं आज तक गाली किसी को नहीं दिया, लेकिन जो मेरा रास्ते में आके बीच में खड़ा होकर मेरे को रुकावट डाला, मैं उसको बोला हूँ, उसका विरोध करो। देखिए, आपको कोई पत्थर मारा, आप साइड हो जाओ, एक बार मारा साइड हो जाओ, दूसरा बार मारा साइड हो जाओ, तीसरी बार जब मारे तो उसकी विरोध करो, ठीक है। क्योंकि पहले दो बार में आप एनर्जी बचा ले, तीसरी बार में आप पूरा उसके ऊपर उसका कार्रवाई कर दिया, तो अब उसके पीछे वो आपके पीछे और लगेगा नहीं, आपको परेशान नहीं करेगा। दुनिया ऐसी है, कोई भी आगे जब बढ़ना चाहता है तो उसको बुरा मानते हैं, बुरा बोलते हैं, बुरा सोचते हैं। हमें भी ऐसे किया था, लेकिन हम अपना जेद से अकड़ में पूरा बैठ गया, हम कभी झुके नहीं, चलते रहे चलते रहे, कदम बढ़ाते रहे, सीढ़ी चढ़ते रहे, आगे बढ़ते रहे मंजिल के तरफ, और टारगेट हासिल करके रहा मैंने चार साल के अंदर।
जो बोलता है फौजी तैयारी करता है ना, वो पागल होता है। सही में भाई हम भी ऐसे थे, एक तरफ़ पागल ही बने थे, तभी हम मंजिल को हासिल कर पाया। हम मेहनत शुरू करे थे 2010 से, हम पंद्रह में क्वालिफाई किया और सत्रह में टोटल क्वालिफाई किया। अब सोचिए पंद्रह में पहली पहला सीढ़ी हम चढ़ पाए और दो साल के अंदर और दो सीढ़ी चढ़े, तब हम सक्सेस मंजिल मिला हमें। तो बिना मेहनत के भाई कुछ नहीं मिलता। ज़िंदगी की लाइफ, लड़का का ज़िंदगी इतनी हार्ड है, इतनी कठिन है। अगर आप घर में सोचोगे हम रुई की तरह हल्का बन के रहेंगे तो ज़िंदगी में कुछ नहीं होगा। या तो आपकी दिमाग बहुत तेज चलाओ या तो आपके शरीर और दिमाग दोनों को चलाओ, तभी आप मंजिल हासिल कर पाओगे। नहीं तो जो ऊपर वाला है ना, वो आपको पैरों में दबा दबा के ज़मीन में मिला देगा, आपको कभी आगे बढ़ने नहीं देगा, उठने नहीं देगा भाई। ये मेरा बात मिला लेना। चलिए, मैं भी एक नॉर्मल फैमिली से हूँ, ज़्यादा नहीं हूँ। तो भाई अच्छा लगे वीडियो को लाइक कर देना छोटा भाई के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करना। अठारह से तेईस साल उम्र लड़का लड़की सभी के लिए बोल रहा हूँ। जय हिंद दोस्त, अच्छा रहे, बाय बाय।